जय हिंद दोस्तों, वैसे तो आप सब जानते ही हैं कि Taiwan में semiconductor मैन्युफैक्चरिंग की जाती है काफ़ी हाई स्केल पे। जब भी चाइना Taiwan पर अतिक्रमण करने लगता है या कोई टेंशन बढ़ जाती है चाइना और Taiwan के बीच में, तो दुनिया में इस बात की बहुत टेंशन हो जाती है कि इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम है जैसे मोबाइल फ़ोन, ऑटोमेटिक कार्स या जो भी इलेक्ट्रॉनिक सामान है जिसमें semiconductor का यूज किया जाता है, उसकी शॉर्टेज हो जाएगी। और उसके बाद में दुनिया में जो ये इलेक्ट्रॉनिक सामान से जैसे कंप्यूटर, लैपटॉप, हेल्थ केयर से जुड़े बहुत सारे सामान हैं हो जाएंगे महंगे। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाता है पूरे वर्ल्ड में कि अगर चाइना ने इन्वेजन करना शुरू कर दिया Taiwan का, होगा ये कि Taiwan की इंडस्ट्री उखड़ जाएंगी, बहुत सारा नुकसान होगा Taiwan का, शॉर्टेज आ जाएगी semiconductor की। तो इससे टेंशन में आ जाता है पूरा वर्ल्ड। तो होता क्या है कि अब India वैसे भी बहुत दिनों से देख रहा है कि कोई कंपनी आए semiconductor बनाने वाली India में, अपना यूनिट स्टेबलाइज करे और उसके बाद में इंडियंस भी सीख जाएं उसका टेक्नोलॉजी, और फिर इन the future India भी बनाएगी वैसे ही semiconductor. और वैसे भी जब कोई टीम आएगी या कोई कंपनी आएगी, इन्वेस्टमेंट करेगी India में, तो इंडियंस को रोज़गार मिलेगा। जो हाई स्किल्ड इंजीनियर्स होंगे या आई वगैरह होंगे उनको तो जॉब मिलेगी ही मिलेगी, और फिर डी ग्रुप के लोगों को भी जॉब मिलेगी, क्योंकि अल्टीमेटली लेबर का काम तो हर कंपनी में होता है। तो होगा क्या कि इससे India को हर तरफ से फ़ायदा ही फ़ायदा है। वैसे भी एक तो डिपेंडेंस कम हो जाएगी किसी दूसरे देश पे, और हो सकता है इन the future की जो ये इलेक्ट्रॉनिक सामान है India में ये सस्ते भी हो जाएं, क्योंकि semiconductor प्राइस हाई कर देता है किसी भी सिस्टम का, ये उसके मैकेनिज्म से निर्धारित होता है कि उस चीज़ का प्राइस कितना होगा। इसी बीच एक बहुत अच्छी डेवलपमेंट देखने को मिली है, जो Taiwan के अंदर थर्ड लार्जेस्ट कंपनी है semiconductor बनाने की, उसने एक डेलीगेशन भेजा है India में, और India में उसने ये डेलीगेशन धुलेरा स्मार्ट सिटी जो गुजरात में है और उसके बाद में मोहाली semiconductor लेबोरेटरी जो है वहाँ पे भी उसने विजिट किया है, यानी दोनों जगह पे उन्होंने विजिट किया है। चार दिन के लिए डेलीगेशन India पे आया हुआ है और फिर उस डेलीगेशन ने भारत सरकार के ऑफिशियल से भी बातचीत करी जो भारत के semiconductor मैन्युफैक्चरिंग मिशन से जुड़े हुए हैं। और वैसे भी भारत सरकार का ये कहना है कि हम किसी भी कंपनी का स्वागत करते हैं और उनके अकॉर्डिंग उनको एनवायरनमेंट अवेलेबल कराएंगे जिससे वो India में अपनी यूनिट खोल सकें और उसके बाद में India में मैन्युफैक्चरिंग कर सकें। और इससे ये भी होगा कि भारत उनके साथ कोलेबोरेशन करके भी टेक्नोलॉजी सीख लेगा और इन the future बनाएगा, क्योंकि भारत का एक सिंपल सा मोटिव है कि आप यहाँ पे आके कोई भी चीज़ बनाओ कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन टेक्नोलॉजी के मामले में हम आपसे सीखेंगे ज़रूर, इसमें कोई ये नहीं चलेगा कि नहीं। हाँ, एप्पल वगैरह बना रहा है India में, बहुत सी सामान एप्पल की India में बनती है, उसका क्या है कि पार्ट्स India में बनता है, बाकी उसका जो ऊपर का सब एक साइड में सेट करके दिया जाता है तो वो दूसरे देशों में होता है। India धीरे धीरे सीख रहा है उसके बारे में भी, लेकिन अल्टीमेटली अभी semiconductor का तो बहुत ही अच्छा चांस है India के पास। वैसे भारतीय गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा कोशिश किया है semiconductor India में बनवाने के लिए, इसलिए ये बहुत अच्छी डेवलपमेंट है कि अल्टीमेटली एक semiconductor मैन्युफैक्चरिंग कंपनी India में यूनिट्स खोलने के लिए जगह तलाश रही है, वो उस जगह पे जा रही है जो उसके एनवायरनमेंट के लिए बढ़िया है। तो एक तो मोहाली में गई थी, जो मोहाली में semiconductor लेबोरेटरी है उसमें, और दूसरा है वो धुलेरा स्मार्ट सिटी जो गुजरात में है। तो काफ़ी अच्छी जगह है दोनों जगह, ये काफ़ी अच्छी डेवलपमेंट होगी India के लिए, इकोनॉमी के लिहाजे से बहुत अच्छा बात है और फिर जॉब के लिहाजे से भी बहुत अच्छी बात है। अब भारत सरकार को चाहिए कि इनको India में यूनिट्स खोलने के लिए किसी भी तरह से बातचीत करके और इसको खुलवा लें। और होता क्या है कि वैसे भी भारत और Taiwan का जो है मेमोरेंडम साइन पैक्ट है, जैसे जिसको एम बोलते हैं, तो उसके तहत भारत और Taiwan के साथ में cultural, historical, agricultural, animal husbandry, fisheries, इन सब चीज़ों में कोलेबरेशन करता है। और वैसे भी India बहुत सी चीज़ें भेजता भी है Taiwan को और Taiwan India को भी भेजता है, लेकिन Taiwan और India का बहुत बड़ा ट्रेड नहीं है, यानी India का सोलहवां सबसे बड़ा पार्टनर है ट्रेड के मामले में Taiwan. तो ये बिल्कुल भी मतलब टॉप टेन में भी नहीं आता है India के। तो इसलिए India को चाहिए कि कोलेबरेशन करके और कुछ ऐसा करें कि एक तो India और Taiwan का ट्रेड भी काफ़ी बढ़े या फ्री ट्रेड एग्रीमेंट वगैरह भी शामिल हो जाए। अभी India कर लेगा तो नुकसान में चला जाएगा क्योंकि वो इतना इलेक्ट्रॉनिक भर देगा India में, फिर India का नुकसान होने लगेगा। पहले भारत में यूनिट वगैरह खोलें, फिर देखेंगे कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट वगैरह साइन हो जाए।